हेलो एवरिवन मेरा नाम है राश्टर वीजिय और आज मैं आप सबके सामने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें मैं आपको बताऊंगा वाटसब के लिए चैट बोट कैसे बनानी है ये बिल्कुल एलेकसा की तरह ही काम करेगा हर किसी को ये काम आएगा चाहे वो स्मॉल बिजनस ओनर हो चाहे वो री सेलर हो या कोई भी चोटा मोटा काम जो वाटसब के थूँ वो सुपोर्ट देना चाहते हो तो वो उन सब के काम आएगा इसके लिए हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना एक एप्लिकेशन का यूज करना ये एप्लिकेशन का मैं आपको बता दूँगा बाद में लास्ट में कि ये एप्लिकेशन कौन सी कौन सी आप यूज कर सकते हैं मार्केट में बहुत सारी एप्लिकेशन्स है तो इससे आपका approximate 80% काम कम हो जाएगा जो भी आप reply करते हैं specially जो reselling का आजकल काम चला हूँ है उसमें आपको यह चीज बहुत ज़ादा काम आने वाली है वीडियो को end तक जरूर देखना क्योंकि इसमें मैं कुछ technical steps बताऊँगा जिनको आप follow करके ही इसको properly use कर सकते हो और कुछ ऐसी settings बताऊँगा जिनको use करना बहुत ही ज़रूरी है otherwise यह काम नहीं करेगा और एक आपको guideline पता होगी WhatsApp की automation use करने पर WhatsApp block कर देता है तो वो block होने से कैसे बचा जाए वो भी मैं आपको बताऊँगा इस वीडियो के end तक तो बीच बीच में यह पूरा है यह सारे के सारे steps इनको जुरूर देखीगा चलो शुरूआत करते हैं वीडियो की मैं type करता हूँ simple message हाई अगर आपको कोई हाई send करे तो उसका reply क्या जाना चाहिए hello यह मैंने save कर दिया अब इसकी testing जो अपने करनी है वो अपने यहाँ पर testing के लिए मैं आपको दिखा रहा हूँ मैं अपने दूसरे phone से message करूँगा इस पर यह मैंने message किया hi यह hi मेरे को message आया और उसका automatically reply भी जा चुका आपने देखा होगा कि मैंने कोई reply नहीं किया फिर भी उसका reply जा चुका है यह तो एक बहुत ही simple message था कि कोई exactly कुछ भी लिखे तो उसको आपने क्या reply देना है लेकिन suppose अगर कोई बहुत लंबी सी कोई line लिख दे तो उसके बारे में हम कैसे उसका reply इसके अंदर set करेंगे तो वो आप कर सकते हो इस option के साथ में ठीक है suppose किसी ने आपको कोई message किया I want to meet you at आगे कोई भी कुछ भी हो सकता है तो उसके लिए आपने क्या करने dot star लगा देना ही आपे और यह इसका reply मैं कर देता हूँ ठीक है अब इसमें आपने वो मैं message करता हूँ जिसके उपर reply आएगा तो देखिए जैसे ही वो message आया I want to meet you at तो उसका automatically reply चला गया तो हमेशा जो भी अपने यह बनाने है इसमें हमें expert pattern matching का ही use करना है तभी यह properly work करेगा यह तो वो हो गया कि last में अगर आप dot star लगाते हो तो इसका मतलब यह होता है कि sentence के last में उसके बाद में कुछ भी लिखा हो तो भी उसको वो properly reply चला जाएगा लेकिन अगर किसी ने किसी भी और बात से शिरुवाद कर दी जैसे suppose okay I want to meet अगर लिख दिया लेकिन हमें कैसे पता चलेगा उसने पहले कुछ लिखा है नहीं लिखा या कोई कैसे भी शुरुवाद कर सकता है तो अगर ऐसी कोई चीज हो तो उसके लिए एक छोटी सी हमने एक चीज लिखनी है एक छोटा सा फॉर्मूला है आपने ये लगा के ही शुरू करना है किसी को भी ताकि अगर वो शुरू में कुछ भी कोई भी एंट्री करे तो भी आपको पता चल जाए डॉर्ट स्टार कॉशन मार्क डॉर्ट कॉशन ठीक है उसके बाद स्पेस नहीं देना है अब मैं आपको एक और छोटा सा फॉर्मूला इसी में बता देता हूँ किसी ने अगर सुपोज ये लिख दिया अब हम इंडिया में रहते हैं यहां पे हर कोई इंगलिश को तोड मरोड के यूज करता है कोई किसी की कुछ भी स्पेलिंग लिख सकते है तो यह सबसे बड़ी मुश्किल है ये सेट करना क्योंकि ये जो रिप्लाई करेगा ना चैट बोट ये प्रॉपर एग्जेक्ली मैच अगर होता हुआ कोई फॉर्मूला बना तो ही ये उसका रिप्लाई करता है इस केस में अपने क्या करेंगे सुपोज अगर आपको लगता है कोई कलर की स्पेलिंग गलत लिखेगा हो सकता है C-U-L-O-U-R लिखे या हो सकता है C-U-L-O-R लिखे तो इस केस में अपने को क्या करना है ये caution mark लगा दे अगर किसी करेक्टर को किसी स्पैलिंग में किसी करेक्टर को अगर आपने skip करना है तो उसकी जगे पे ये caution mark लगा सकते हो जैसे मैने वर्ट में ए नहीं लगाया तो हो सकता है कोई WHT लिख दे या WHAT लिख दे तो ये छोटे-छोटे से फॉर्मुले हैं जो आपने यूज करने हैं इसके अंदर में जो चीज है जो settings का मैंने बताया था कि उन settings का ध्यान रखना है otherwise ये काम नहीं करेंगे तो उसमें सबसे पहली चीज है notification setting ये जो है ये notification के उपर ही ये काम करता है क्योंकि ये notification में जो message आते हैं उनको read करके ही ये उसका reply करता है अपनी जो chatbot है ये जो भी अपनी दूसरी application है जिसके थूँ अपने reply कर रहे हैं उसके पास notification को access करने के लिए proper permissions होनी चाहिए तो आपने क्या गरना है settings में जाना है सभी phones की settings अलग अलग जगह होती है आजकल इसलिए मैं properly वो path नहीं बता पा रहा है तो आपने वो उसमें settings का reply settings में permission on करनी ही करनी है तीसरी जो सबसे important चीज है वो battery optimization क्योंकि अगर आपकी application ये background में run होती रहेगी अगर आपने उसके battery optimization को turn off नहीं किया whatsapp के लिए और chat board के लिए तो ये automatically बंद हो जाएगी और reply नहीं जा पाएगा यूजर के पास में तो ये हमेशा battery optimization turn off होनी चाहिए अब आपको लगता है कि बहुत सारे ऐसे users भी हैं जिनको automatically reply नहीं भी जाना चाहिए उस case में हम क्या करें क्योंकि ये क्या होगा ये कोई भी message आएगा ना किसी भी user का आगया तो जैसे ही formula match होगा ये उसको reply करेगा ही करेगा आप इसको रोक नहीं सकते तो रोकने के लिए आपको क्या करना है simply user को mute कर देना आपने किसी भी user को अगर आपने automatically reply नहीं बेजने तो उसको mute करके रख दो mute कैसे करना होता है mute notification ये हमने simple सी setting whatsapp के अंदर use करनी है आप इसको बहुत जादा expand भी कर सकते हो जितना चाहो इसको ये लिख लिख के आपको कितने भी formula बना सकते हो अगर जैसे इसी के अंदर एक और भी आपने line add करनी है कि हो सकता है user ये लिखे या कुछ और लिखे तो आपने इस symbol का use करना है इस symbol का अब आप एक और यहाँ पे same pattern एक और बना सकते हो suppose कुछ भी लिख सकते हो तो ये क्या होगे ये दो अलग अलग lines होगी इनका आप जो भी reply set करोगे चाहे ok कर दो एक और reply set कर लो high इनमें से randomly कुछ भी reply user को चले जाएगा ठीक है लेकिन ये भी एक limitations है क्योंकि अपने को नहीं पता user कब क्या लिख दे और ये possible भी नहीं है manually कि हम वो सारी की सारी उसी way में लिख सके ये 10% ही possible है 80% possible नहीं है अगर आप चाहते हैं कि ये whatsapp में ही नहीं अपने instagram में facebook profiles में facebook के fan pages पे सभी जगह पे ये काम करें तो उसके लिए और 80% काम करें properly जैसे Alexa काम करता है Google का या जो Amazon का Alexa है तो उसी type से इसको काम करवाने के लिए आप मुझे hire कर सकते हैं मेरी official website बागडी.com पे तो आज की वीडियो में इतना ही आगे की मेरी और भी interesting थोड़ी सी technical और बहुत जादा interesting वीडियो देखने के लिए मेरे channel को please subscribe कर लिए थैंक्यू